कि अब अब भाइए पिकोट फार्म आप सभी किसान बाईओ को आड़ दिक सौकत करता है तो किसान भाई आज की वीडियो में हमारे साथ हैं चकन नगर छेत्य के सत्वीर भाई तो नमस्कार सत्वीर वाई कितनी बाग्री हैं अपने बास 15 वाई कोन से नसल किया जमना पारी भीए जे पी अंसा भी है तो चलिए सत्वीर भाई आपके बाड़ा है तो किसान भाई यह सत्वीर भाई का बाड़ा है आप यह अच्छा बनाया वहा है यह देखिए आप यूदेखिए और यह इनकी सारी बकरिया है एंसाब अविन सब एक-एक करके बकरियों की डिटेल जानते हैं एले किसान भाईयों जैसे 6 बंखर खड़ी करना यह वाली कि जी क्या डिटेल है किपुत जात पर है यह यह जचाम पर छेठ अधन. और एक ये बकरी खड़ी हुई है, बड़ी फिमेल है, ये देखें, ये कितने दाथ पर, कितने आईट पर है, ये आठ दाथ पर है, बाई, अच्छा, आठ दाथ पर, और एक ये बकरी है, ये अभी लोड है, कि खाली है, बकरी हो, ये सब लोड है, सब लोड है, ये कितने-कितने मन्त की लोड है, ये सभी दो मन्त, दो महिने, दाई महिने के करीब की ये लोड, अच्छा, अच्छा, तो सत्विर भाई, ये बकरी आपकी है, ये ग्रेश चराने पर रखते हो, कि यह इस नाहीं लाग के लाते हो नहीं यह चराने जाते हैं जंगल में जाते हैं чे बख्राइट के फीम मतलब यह जो बैहात करें कितने बच्छे ले चुकई इस इस एक रपट था झाटि、 तो यह आरी की सारी जमना पारी बखरी यह तो एंग बच्चा लग बग क्या रेट में सेल होता है वीजिए यह यहार से जैसे तो यह सत्तिरवी रवाई की बकरियां हैं जो अभी खाली हैं इनकी ब्याद कब तक आएगी ये अक्टूबर नमंबर में ब्याद आएंगी सब अच्छा थीक है तो खिसान भाईयों इनके अब चलते हैं अगले बाड़े में अगले सेक्षान में काफी अच्छा भी वारा है कि देखिये और ये अगले बाड़ा बना हुआ है और ये काफी अच्छी फीमेल है इसकी डिटेल जानते हैं इन से यह देखिये काफी जबर्चस्त फिमेल सानदार क्वाल्टी एक नमर वाला जानवर है यह और इसी के साइट में यह पाठ एंसाम और इनकी डेटेल पता करते हैं सतवीर बाई से इसकी डेटेल बताईए इसके बच्चे लग बग क्या राट में उता है इसके लाग से चालू होता है एक लाग से शुरू होता है बैया जैसा बच्चा होगा दो लाग तीन लाग सेघा रहता तो पक्षा यह पाठ्ट है 20 डाइक recording डॉपए की होगी आज कि तारीक में दोे सबना रख रूम्तिक है कि फिक तो अपने छेत्र में जमणापारी का बच्चा कहां से चालू होता है जमना पारी का बच्चा 20-20 जार से सुरू होता है 50-60 तक का चालू रहता है बच्चा जैसे क्वालिटी वैसा बच्चा अच्छा वो कोई फिक्स नहीं है और यह बकरी आपन वो बकरियों से अलग क्यों रखते हुए यह घर पर रहती है वो जंगल जाती है बक आप बकरियों से अलग रहते हैं अच्छा यह रहती है तो सड़िर भाई आप यह बकरियां पालते भी जब भी ऑफ हो कि व्यापार भी करते हो तो किसान भाई हो मैंने का नमर्द गर इनका दू है है अगर इन्से कोई जानबर पसंद अरहा हो तो आप इन से पर्सनली खरी सकते हो ले सकते आप इंका ब्रीडर देखते हैं आप नहीं है यह इनके अहां का ब्रीडर है दो दांत पर है ब्रीडर है अच्छा क्या आइट पर है यह अड़तिस की आइट पर है अड़तिस है आप यह अच्छा मेरा अंसा अर पांच जानवा सेल के लिए है बता ना रज्व वक्तिं सब्सक्टर मेरी है और यह यह स्वेडर के लिए है यह सेल के लेए वाली उसें तो ब्रीक्त करने मॉक्त ही जी अअ बता रहे ली myla a सत्विर भाई इस पर क्या-क्या सेल के लिए है ये दूनों पाथ है ये जैन बखरी ये ये वाली पाथ ये पाथ है अच्छा है 5 जैल के लिए सेल के लिएए और ये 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 वी ये भी पाथ है अrar लेज़ आधि यह बड़ी फैमेल के लिए यह लोड यह लोड outta तो ठीक है काह से टांस्पोटेशन करते हैं न मतलब जो करते हैं अच्छा मतलब जहां कि शुबदार जाता है क्या प्रोसेस है मतलब यहां से कैसे जानवल ले जाते हैं गाड़ी से ले जाते हैं गाड़ी से अच्छे और वहां जाके ट्रेंस लोड कर देते हैं आको कश्टमर को क्या सुबूत बैजते अपने वेजते हैं अच्छ आँ बाटसब करते हैं सेटेशन का वीदियो भी देते हैं आट जानवर को जैन तो किसान भाई जो कोई यह वीडियो देख रहा हो परसनल यह इंसे कॉंटेक्ट कर सकता है यह चकन नगर छेत्र के हैं का नाम कुन सा चीकना चीकना गाउं तो किसान भाई यह सत्वीर भाई थे चीकना गाउं के और मिलते हैं हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लाना बार जब तक